परमेश्वर के वचन के अध्ययन में आप सबका स्वागत है, क्योंकि आज का दिन बहुत शुभ है। एक वचन का भाग मैं धीरे से पढ़ूँगी, ज़रूर जब आप सुनते हैं इस पर ध्यान लगाइएगा। इफिसियो एक उसका तीन से, हमारे प्रभु यीशु मसीह के परमेश्वर और पिता का धन्यवाद हो कि उसने हमें मसीह में स्वर्गीय स्थानों में सब प्रकार की आत्मिक आत्मिक आशीषें दी है, जैसे उसने हमें जगत की उत्पत्ति से पहले उसमें चुन लिया। परमेश्वर ने हमें चुन लिया कि हम उसके निकट प्रेम में पवित्र और निर्दोष हो, उसके निकट हो हम, और अपनी इच्छा के भले अभिप्राय के अनुसार हमें अपने लिए पहले से ही ठहराया कि यीशु मसीह के द्वारा हम उसके ले पालक पुत्र हो। उसने हमें गोद ले लिया है, अपना बना लिया है कि उसके उस अनुग्रह की महिमा की स्तुति हो, जिसे उसने हमें उस प्रिय में सेत में दिया। हमें प्रभु यीशु मसीह के द्वारा मेल की आत्मा में प्रभु ने हमें एक कर दिया अपने में। हमको उसमें उसके लहू के द्वारा छुटकारा, अर्थात अपराधों की क्षमा, उसके उस अनुग्रह के धन के अनुसार मिला है। हमारे पाप क्षमा हो गए, परमेश्वर में हम एक हो गए, हम उसके हो गए। आगे वो वचन यूं कहता है, उसके उस अनुग्रह के धन के अनुसार मिला है, जिसे उसने सारे ज्ञान और समझ सहित हम पर बहुतायत से किया, क्योंकि उसने अपनी इच्छा का भेद उस भले अभिप्राय के अनुसार हमें बताया, जिसे उसने अपने आप में ठान लिया था कि समयों के पूरे होने का ऐसा प्रबंध हो कि जो कुछ स्वर्ग में है और जो कुछ पृथ्वी पर है, सब कुछ वह मसीह में एकत्र करे। यशायाह में ऐसा लिखा है, परमेश्वर की योजना और इंसान की योजना दोनों बहुत ही भिन्न है, अलग है। परमेश्वर जो सोचता है वो बहुत ऊंचा है, लेकिन हम इंसान की सोच अलग है। हम अपने आप को ही रिजेक्ट कर देते हैं, तिरस्कार कर देते हैं, अपने आप को ही उस अनुग्रह से बाहर निकाल देते हैं। लेकिन परमेश्वर का वचन इफिसियों में यूं कह रहा है कि उसने अपने प्रिय में हमें एक कर दिया है। He has accepted us in his beloved. चौथा वचन यूं कहता है ना, इफिसियों एक उसका चार, जैसे उसने हमें जगत की उत्पत्ति से पहले उसमें चुन लिया कि हम उसके निकट प्रेम में पवित्र और निर्दोष हो। उत्पत्ति, जब हम सोचते हैं हमें वो दो पेड़ याद आते हैं। क्या वो बगीचा अहम था? क्या वो दो पेड़ अहम थे? नहीं, मैं और आप अहम थे। परमेश्वर के लिए उत्पत्ति से ही, उत्पत्ति के पहले से ही हम, आप और मैं अहम थे। We were important. परमेश्वर ने सारी योजना जो बनाई, यीशु मसीह को भेजने की भी योजना कि यीशु मसीह देहधारी हुआ, इस पृथ्वी पर आया, अपना लहू बहाया, निष्पाप जीवन जीने के बावजूद वो मारा गया, गाड़ा गया, इसलिए ताकि मैं और आप उसमें लेपालक पुत्र बन जाए। सच में हम उसमें एक हो जाए, उसके निकट हम रहें। तो मैं और आप उसके सोच में पहले से ही थे। परमेश्वर का वचन यूं कहता है आइजाया में कि एक माँ भी अपने बेटे को, बच्चे को भूल जाएगी, लेकिन वो हमें कभी नहीं भूलता। परमेश्वर जो इतना प्रेम करता है, उसको, उसके प्रेम को जानने के बाद हम में से हर एक बदल जाता है। हम जैसे चल रहे थे, जैसे हमारी जीवन शैली थी, वैसे ही नहीं हो सकता है। जब भी उसके क्रूस को देखें, जब भी उसके प्रेम को देखें, हम बदल जाते हैं। और सच में उस बदलाव में आज हम समर्पण करें, प्रार्थना करते हैं कि परमेश्वर पिता, प्रभु जी धन्यवाद परमेश्वर, आज उस क्रूस की ओर हम देखते हैं और हम देखते हैं प्रभु कि उस प्रेम में प्रभु सज़ा आपने ले ली परमेश्वर, धन्यवाद प्रभु। और जब प्रभु आपने हमें प्रभु हमारे पापों में परमेश्वर रहने नहीं दिया प्रभु, लेकिन अब प्रभु जैसे गलातियों में लिखा है, हम हमारे पापों के लिए मर चुके हैं, लेकिन मसीह में हम जीवित हो चुके हैं। आज प्रभु तुझ में हम जीवित रहना चाहते हैं और उसमें प्रभु हम चलना चाहते हैं परमेश्वर। धन्यवाद प्रभु आपके प्रेम के लिए, यीशु के नाम से प्रार्थना मांगते हैं, आमीन।